वेलकम फ्रेंड्स, आज मैं mandi nirishak भर्ती परीक्षा के लिए आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट लेके आया हूँ। इस प्रैक्टिस सेट में कुल 30 प्रश्न हैं, 30 प्रश्न 30 अंक के हैं, जिसका पीडीएफ मैं आपको मेल के थ्रू, जिन्होंने अभी रजिस्ट्रेशन किया है उनको मेल के थ्रू, या जो लोग अब रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं वो हमारे टेलीग्राम में जाकर, टेलीग्राम में जाकर इसे डाउनलोड कर लेना। इसमें 30 प्रश्न हैं, 30 अंक के। अब आप देखना टेस्ट देने के बाद आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, और टेस्ट देने के बाद आप मुझे अपना मार्क्स यहीं यूट्यूब चैनल में ही आके कमेंट करना कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। एक बार पेपर देख लेते हैं किस तरह से क्वेश्चंस हैं। इस प्रकार ये पीडीएफ है, इसमें टोटल 30 प्रश्न हैं। आपको 45 मिनट में इसको सॉल्व करना है और नेगेटिव मार्किंग जो है 1/4 है। अब नेगेटिव मार्किंग कैसे कैलकुलेशन करना है इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है जिसको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं, देखना आप किस तरह से कैलकुलेशन करेंगे। टेस्ट देने से पहले आप ये 30 प्रश्न का इस तरह का एक वर्चुअल ओएमआर शीट बना लेना, और कुछ क्वेश्चन कम्प्यूटर से हैं, कुछ हिंदी से हैं, कुछ प्रश्न हिस्ट्री से हैं, कुछ प्रश्न आपको संविधान से भी दिखाई देगा, कुछ भूगोल से हैं, एक दो क्वेश्चन इकोनॉमिक्स से भी है, साइंस से भी क्वेश्चन है और करेंट अफेयर से भी क्वेश्चन है। इस प्रकार इसमें 30 प्रश्न दिए हुए हैं। इसका जो मॉडल आंसर या आंसर की है मैं शाम तक टेलीग्राम में अपलोड कर दूंगा। आंसर चेक करने के बाद आप मुझे अपना आंसर कमेंट करके बताना, अपना मार्क्स कमेंट करके बताना कि आपको 30 नंबर में कितने मार्क्स मिले। जिनका मार्क्स 30 में 25 या 25 से अधिक आएगा वो समझना कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। और जिनका मार्क्स यदि 25 से कम आ रहा है तो वो समझना कि आपको और अधिक मेहनत करने की जरूरत है। जैसे मेरे यहाँ भी Test series चल रहा है और इस Test series में कल हिंदी का टेस्ट हुआ था, परसों हिंदी का टेस्ट हुआ था। तो उस हिंदी में 50 मार्क्स में देखिए कुछ स्टूडेंट ने टॉप 10 में आपको दिखा रहा हूँ स्टूडेंट जिन्होंने 48 पाया है, 47 पाया है, तो इनकी तैयारी अच्छी चल रही है। तो आपको इनसे कंपेयर करना है क्योंकि इन्हीं से ही तो कंपटीशन है आपका।
तो आप इनसे अपने मार्क्स की कंपेयर करिए कि आपको कितने मार्क्स मिल रहे हैं। देखिए, एग्जामिनेशन हॉल में जाके कंपेयर करने से बेटर है कि आप यहाँ कंपेयर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आप जो गलती करोगे उसे आप सुधार सकते हो। और एग्जामिनेशन हॉल में 29 तारीख को आपका एग्जाम है, अगर आप उस दिन गलती कर रहे हो तो आपको सिर्फ पछताना पड़ेगा। इसलिए ये जो टेस्ट मैं लाया हूँ इसे जरूर दीजिए आप, ये फ्री है सबके लिए। इसको आप डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना। और अंत में मुझे कमेंट करके अपना मार्क्स जरूर बताना। इसका आंसर की शाम तक आपको मिल जाएगा।